हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? सो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे भाई लोगों। आज की वीडियो के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं कि facebook account को हम सर्च कैसे कर सकते हैं और कुछ लोगों का फेसबुक कोई भी प्रोफाइल को, कोई भी आईडी को, अकाउंट को जैसे सर्च करते हैं उनके पास वो अकाउंट शो नहीं होता, यानी कि और किसी के अकाउंट जो है वो वहां पर शो होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो इस प्रॉब्लम को कैसे अ, मतलब सॉल्व करना है। अगर दोस्तों आपका अकाउंट रिकवर नहीं हो पा रहा है तो उससे दोस्तों आप लोग मतलब वहां पर भी सर्च का ऑप्शन देखने को मिलता है, लेकिन वहां पर भी कुछ लोगों को सर्च नहीं होता है, अ, मतलब वहां पर सर्च नहीं होता, किसी और के अकाउंट जो है वो आना स्टार्ट हो जाते हैं। अब यहां पर दोस्तों क्या है कि मेरे पास एक अकाउंट मौजूद है, इस तरीके से दोस्तों आपको अलग से एक अकाउंट बना लेना है। अगर आपके पास है और यहां पर भी दोस्तों आपको शो नहीं हो रहा है, या आप लॉग आउट करके आप अपने फोन को रिकवर करने के लिए कोई फ-, मतलब जो आईडी आप रिकवर मतलब जब ढूंढ रहे हैं या सर्च कर रहे हैं, वहां पर भी दोस्तों आपको शो नहीं हो रहा है, तो वहां पर आप कैसे शो कर सकते हो, या आपके facebook account के ऊपर भी शो नहीं हो रहा है तो आप यहां से भी इसको कैसे शो कर सकते हो। मेरी इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। आपके जहन में कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है जो आपको सिर्फ facebook account सर्च करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, चाहे वो रिकवर करने में सर्च नहीं हो रहा है, या वैसे आप facebook account किसी का, अ, मतलब जो है वो सर्च करना चाहते हैं, या आप अपनी पुरानी आईडी को सर्च करना चाहते हो, तो मेरे इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखते रहना। अब सबसे पहले दोस्तों आपको facebook account को ओपन करना, कोई भी अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो यहां पर दोस्तों आपको सबसे पहले करना क्या है, उस आईडी को यहां से दोस्तों आपने पहले ये देखना है कि जो आईडी को आप सर्च करना चाहते हो उसके फ्रेंड कौन से हो सकते हैं, ठीक है। यहां पर आप उसको जानते ही होंगे या आपकी अपनी आईडी होगी, आपने ये देखना है कि उसके ऊपर दोस्तों आपने कौन से फ्रेंड को ऐड किया था और उन फ्रेंड को आप जो है यहाँ पर सर्च करने की कोशिश करें। अब मान लो दोस्तों वहां पर आप फ्रेंड को मतलब करके, अ, मतलब जो है उसको कर लेते हो और वहां पर दोस्तों आपके फेसबुक की आईडी वहां पर हो सकती है। लेकिन यहां पर मान लो अब मेरे पास ये एक आईडी है, ठीक है, यहां पर आपने वो आईडी को ढूंढ लिया, लेकिन आप उसको वैस-, वैसे ही सर्च आप करना चाहते हो या आप रिकवर अपना अकाउंट करना चाहते हो, तो उससे आप कैसे उसको जो वो टॉप नंबर पर ला सकते हो। उसके लिए दोस्तों आपको ये करना होता है कि आप लोग अपने अकाउंट में जैसे यहां पर फेसबुक में आ जाते हो, यहां पर आपने अपना facebook account ओपन कर लिया, यहां पर आपको तीन डॉट ऑप्शन देखने को मिलते हैं, इस पर क्लिक करते हो और क्लिक करने के बाद आपको एक आपका अकाउंट का नाम देखने को मिलेगा और साथ में आगे प्रोफाइल लिंक लिखा हुआ है। आपने इस लिंक के ऊपर, प्रोफाइल लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे और नीचे लिंक टू प्रोफाइल कॉपीड हो चुकी है, यानी कि इसका जो लिंक है वो कॉपी हो चुका है। अब हमें करना क्या है, अब मान लो दोस्तों यहां पर मैं क्रोम ब्राउजर में चला जाता हूं, यहां पर आप कोई भी ब्राउजर ओपन कर सकते हो।
लिंक जैसे ही कॉपी करोगे अब पेस्ट कर देना है यहाँ पर आपको लिंक को। अब जैसे पेस्ट करोगे यहाँ पर आपको उस अकाउंट को लॉगिन कर लेना है जो भी आपने बना रखा है फेक वगैरह या जो भी। लेकिन अगर आप वहां पर नहीं भी आते हो तो आपको यहां पर ओपन भी नहीं करना है, लेकिन आपको ऊपर एक लाइन देखने को मिल रही है वो आपके पास आएगी, आपने इस पर टैप कर देना है और यहां पर एक आपको पेंसिल का आइकन देखने को मिलेगा, आपने इस पर क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करोगे यहां पर दोस्तों आपको जब लास्ट में एक स्लैश यहां पर जो है वो Shahab Rajput 515, ये मेरा यूजर नेम बन गया। ये मेरा प्रोफाइल का नाम नहीं है, ये मेरा यूजर नेम है, ठीक है। यहां पर अब स्लैश यहां पर लिखी हुई है डॉट कॉम के साथ ही दोस्तों स्लैश है, इसको सारे को आपने जो वो खत्म कर देना है। जैसे खत्म कर दोगे इसको आपने यहां से कॉपी कर लेना। जैसे कॉपी करोगे यहां से आपने आ जाना बैक और facebook account के ऊपर आ जाना है। अब आप वहां पर रिकवर करना चाह रहे हो तो वहां पर दोस्तों आपने टाइप कर देना है, या आप जो है वो यहां पर आप सर्च करना चाहते हो, टॉप नंबर पर लाना चाहते हो तो यहां पर आपने पेस्ट कर देना। जैसे मैं सर्च करूंगा मेरे सिवा किसी का भी यहां पर Facebook account शो नहीं हो रहा। इस तरीके से टॉप नंबर वन पर आप अपने facebook account को शो कर सकते हैं और शो भी होगा। अगर आप रिकवर करना चाह रहे हो तो फिर दोस्तों यही यूजर नेम आपने उस जगह पर भी पेस्ट कर देना, ये आपका अकाउंट टॉप नंबर वन पर आ जाएगा। उम्मीद करता हूं वीडियो अच्छी लगी होगी, लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए गाइस, आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक साथ।